ओम शांती, English Translation of VCD No. 3722, Night Class Dated 4-12-1968, Clarified on 3-9-2021 आज का रात्री क्लास है, 4-12-1968, तुदेइज नाइट क्लास है, 4-12-1968, अदूरी बानी उठाई गई है, तुछ समेह में ये जानते हैं बच्चे, कि या सुरी संपर्दा है, और वो दैवी संपर्दा है, अर वो दैवी संपर्दा है, अर बेर का बाप भी ऐसा कहते है, कि तुम बच्चे हो दैवी संपर्दा है, और तुम्हारे अलाबार, सभी धर्म में कनवर्ट होने वाले, आपने धर्म की पक्के, सब हैं आशुरी संपर्दा है, क्योंकि तुम्हारे संपर्दा है, तुम्हारे संपर्दा है, तो नहीं होना, यूस्वारे संपर्दाए के हो गए ना, पिर तुमकू कहा ही जायगा यहां इश्वरिया संपर्द है बाकि दे वी संपर्द है फिर यहां नहीं कहा जायगा As for the rest, you won't be called those belonging to divine community here. क्यों? Why? क्योंकि देवी संपर्दाय तो सत्युकु में बनते हो. It is because you belong to the divine community in the golden age. अभी देवी संपर्दाय बनने के लिए ही ये तुम्हारा पुर्शार्थ है, और यहां का पुर्शार्थ है, असुरसे देवता बनने का. Now, you are making पुर्शार्थ just to belong to the divine community, and you make the पुर्शार्थ to become deities from demons here. अभी मनुष्याँ को तो मालूम नहीं है, के हमा कोई आसुरी संपर्दाय है. Now, people certainly don't know that they belong to the demonic community. They don't consider themselves to be the demonic community. It is certainly the kingdom of Ravan. As is the king, so are the subjects. कि बापुजी भी कहते थे कि रावन राज्य है, और हम तो राम राज्य चाहते हैं. Even बापुजी used to say, this is the kingdom of Ravan, and I want the kingdom of Ravan. अभी रावन राज्य है, तो मनुष्य को यपन को रावन समझते थोड़े हैं. Now, it is the kingdom of Ravan, but people don't consider themselves as Ravan. हाँ, ये बाप तो पक्की है, यथा राजा रानी, तथा प्रजा. Yes, it is confirmed, that as are the king and queen, so are the subjects. चाहे स्वर्ग लोक हो, चाहे नरक लोक हो. Whether it is the abode of heaven, or the abode of hell. अभी रावन तो प्रजा भी रावन सम्पर्दाय है. Now, when it is the kingdom of Ravan, the subjects also belong to the community of Ravan. क्योंकि रावन राज्य है, अनेक सिरों का राज्य है. It is because, it is the kingdom of Ravan, the kingdom of many heads. नाम ही है प्रजातम्तर राज्य है। परंतु पक्थर बुद्धी होने के कार्में साब बातों को कोई समझ नहीं सकते हैं। कि सारी दुनिय में अभी कैसे दस्रवाले रावन का राज्य है। यही बात हैं बाप बैठ करके तुम बच्छों को समझाते हैं। टो सभी यह जो इतने इतने बजीरे बगएरें, वो सत्यूग में थोड़े ही होते हैं देर के देर। Is खनको वाभी to aap, Clれない सभी करू सत्रवाले बात। ग्र्शोль पिली के कृशला हैं। कि यही अम बने करे हैं। बाबा ने सम्झाया था ना Baba had explained it, hadn't he? कि सत्योगी में कोई बजीर नहीं होती है There are no ministers in the golden age बहाँ गुरु गुजाएं भी नहीं होती है There aren't gurus and holy men there either एक भी बजीर नहीं होता है सत्योग में और नत्रेता There is not even a single minister in the golden and the silver age बले तेता में दो कलाएं कम होती हैं फिर भी वहाँ कोई बजीर नहीं होती है फिर द्वापर यूग से जब द्वादी यूग आता है दो दो धर्म दो राज्ये दो दो मतें दो दो कुल है बास आयें द्वापर से शुरू होती है Then, when the dualistic age arrives from the copper age where there are two religions, two kingdoms, two opinions, two clans and two languages it starts from the copper age भी द्वापर में द्वापर के आद में इतने बजीर नहीं होती हैं Still, there aren't so many ministers in the copper age in the beginning of the copper age No There will be a king and a queen and one minister Now look, for example, Akbar was an emperor and Beerbal was his minister There are certainly no ministers in the golden age No वैसे ही सबको एक एक बजीर होते है Everyone has one minister तो ला ही ऐसे कहते है So, this itself is the law अभी तो एसे कल गी दुनिया में देखो धेर के धेर बजीर है Now look, there are numerous ministers in the iron age world और हर एक देश वी देश की राजी में है And they are present in every state of the country and abroad और बजीर, ये बजीर कहा जाता है राय देने वाले को And as regards ministers, the one who gives advice is called a minister तो देखो, जो राय लेने वाले हैं, उन्हेकी राय पर चलती हैं, उन्हें जट लोग कहेंगे न, जट बुद्धी So look, those who take their advice and work accordingly will be called dull Those having a dull internet, won't they? तो वो राय देने वाला उनको चाहिए क्योंको खुद जट बुद्धी है They need someone to give them advice, because they themselves have a dull intellect तो राय देने वाले यहां और भी अच्छे बनेंगे So those advisors will become even better here He gives advice even to the king So the advisor is more intelligent when compared to him This is why he gives him advice और what will be said Is he foolish? नहीं संजा हा? No Did you understand? तो ऐशे ही संजा जाएगा ना? So this is what will be understood, won't it? परंत इन सब बातों को यह मूर्ख लोग समझते नहीं But these foolish people don't understand all these things अभी देखो हैं कितने बड़े बड़े कितने military commander फला ना तीरा तो हैं तो सभी हिं सक ना बच्चे Now look There are so many big military commanders, etc So all of them are certainly violent Aren't they children? जो मारते काटते रहते एक दूसरे को They keep beating and killing each other उनको फिर क्या कहेंगे? अजुरी ही कहेंगे? Then, what will they be called? They will certainly be called demons और आशुरी संपरदाय में पाँच विकार तो होते ही हैं And there are certainly five vices in the demonic community तो अभी बेहद का बाप आये हैं निर्विकारी बनाने के लिए So now, the unlimited father has come to make you wiceless अभी बेहद का बाप आया हैं तो बच्चों को निर्विकारी तो बनना ही हैं Now, when the unlimited father has come, the children certainly have to become wiceless और बाप युक्ती भी बताते हैं And the father also tells you the method No other worldly father except for the father Be it the greatest religious fathers of the other opposite religions Can tell you the method to become wiceless at all He will say, don't indulge in vices Don't indulge in vices All right, this birth But as regards the burden of vices of many births, there are some who aren't even aware of it It is because not people of every religion believe in rebirth, do they? कभी भी कोई सादू संत के पास जाएंगे ना तो बोलेंगे पवित रहो If you ever go to some sage or saint, they will say stay pure Yes ऐसे कहेंगे नहीं पवित रहो They won't say stay pure वो फिर बोलेंगे महीने में एक दफा जाओ They will say indulge in vices once in a month क्योंकि वो समझते हैं ग्रहस्त आश्रम तो चल नहीं है ग्रहस्त दर्म It is because they think the household ashram, the household duty certainly has to continue तो ऐसे थोड़ा थोड़ा तो वितार में जा नहीं पड़े So, you will certainly have to indulge in vices to some extent बही एक दफा बच्चा पैदा हुआ A son is born first अच्छा फिर एक दफा बच्ची के लिए बस जास्ती नहीं अच्छा Then indulge in vices for a daughter the second time That's it, no more बहा की कोई संपूर निर्विकारी और निर्विकारी बनाने की युक्ती बतावे बो तो कोई बताई ही नहीं सकते पावन बन जावे, पवित्र बन जावे हमेशा के लिए 21 जन्म के लिए As for the rest, no one can tell you the method to become completely viceless, pure forever, for 21 births at all पवित्र रहने के लिए तो कोई पुरुषार्थ कराते ही नहीं है ना No one enables you to make पुरुषार्थ to stay pure at all, do they? ये तो बेह तक अबाप ही आ करके बच्चों को कराते हैं It is just the unlimited father who comes and enables the children to make it और सो भी ये अंत्य में जन्म में ये पुरुषार्थ कराते हैं And that too, he enables them to make this पुरुषार्थ in this last birth As for the rest, there is little time left even in the last birth क्योंकि पवित्र बनना है, जो पवित्र दुनिया में जाना जरूर है You have to become pure, because you definitely have to go to the pure world क्योंकि आप अभी तो दुनिया तो खतम ही हो जाने वाली है It is because the impure world is definitely going to be destroyed The father explains, doesn't he? Children, consider yourself as an imperishable soul बले, ये अपवित्र दुनिया खत्म हो जाएगी दो, this impure world will be destroyed अप अवित्र शरीर साब खलास हो जाएगी All the impure bodies will be destroyed शरीर कहो, दे कहो, ये तो बिनाशी है ना? Call it a body, a deel It is certainly perishable, isn't it? बकि आत्मा तो अभिनाशी है As for the rest, the soul is imperishable तो अपनो को आत्मा सम्झो So, consider yourself as a soul आत्मा आत्मा भाई भाई सम्झो Consider yourself as brothers for each other बेहन भाई भी ना सम्झो अच्छा चलो सम्झो Don't even consider each other as sisters and brothers अच्छा, all right, consider yourself that उनुको भी तो थोड़े दिन आए ना? They too came for a few days, didn't they? तो आत्मा सम्झो करके मुझे याद करते रहो So, consider yourself as a soul and keep remembering me याद करते, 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 मेरे पास पहुंची ही जाएंडे You will definitely come close to me by remembering me gradually ये यात्रा है This is a journey और ये यात्रा तो होती है ना, बच्छी And there is certainly this journey, isn't there, daughter? हात्मा न शरीर छोडा, दूसरा शरीर लिया The soul leaves one body and takes on another body तो ये भी तो एक यात्रा हो गई ना? So, this is also a journey, isn't it? और जन जन्वा अंत्र की यात्रा And it is the journey of many births पुनर जन्वा न हो वे If there isn't rebirth तो सत्यूग, फिर त्रेता, फिर द्वापर, फिर कल्यूग ये नाम तो रखे जाती है ना, सब बाक्यों की The golden age, the silver age, the copper age, and then the iron age Such names are given to everything, aren't they? तो ये तो सबको तो इन आनेक युगों में जन्वा मिलता ही नहीं है शुरूआत में So, not everyone is born in these many ages in the beginning नहीं वो ये समझाने करने लग जाते हैं नहीं तो उनको आकर ये ही समझना चाहिए कि गीता का भगवान कि बेहद का बाप है वो हे कि बेहद का बाप है पतित पावन Otherwise, they should come and understand this very thing The unlimited father is God of the Gita That unlimited father alone is the purifier of the impure अभी बो कहते हैं जो एक ही है पतित और पावन दोनों एक ही पतित पावन कैसे? Now, the one who is both pure as well as impure says this How is the one alone pure as well as impure? जिसा मुकरर रथ मैं प्रवेश करते हैं वो पतित भी और प्रवेश करने वाली आत्मा सदाशिव सदापवित्र सदापवन The permanent chariot he enters is impure and the soul of सदाशिव forever beneficial who enters him is pure forever So he says, remember me So you will become pure from impure और पावर मन जावेंगे तो तुमारा करेक्टर सो दर जावेगा And if you become pure, your character will be reformed Now, children forget to say this in front of the big people who come ये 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 जो भी है तो उनकी बानी है ना बच्चे और बच्चों की तो समझाने की उसमें है ये नहीं ना All of them, their speech And the children just don't explain it Do they? तो बच्चों की समझाने की ये पहले भूल निकलती है So first, this is the mistake children make in their explanation नहीं तो उनको पहले ये समझाना चाहिए के बाप कहते है और जो बाप कहते है वो पतित पावन है Otherwise, you should explain to them beforehand That the father says this And the father who says it is the purifier of the impure चार बाड़ा उनिशो और सटकी रात्री क्लास का दूसर पीश थी स्री लेन Second page of the ninth class stated 4.12.1968 Third line उनको परम्पिता परमात्मा He is called the supreme father supreme soul उनको इपतित पावन कहा जाता है He himself is called purifier of the impure वो आ करके कहते हैं याद करो And he comes and says, remember me तो इस योग बल से सभी पाप कट जावेंगे So, all your sins will be destroyed through this power of you Now, no one would have explained this ऐसा कोई गुरू आया है जिसकी कोई ऐसी सम्झानी हो Has any of such guru who gives such explanation come? किसी ने कहा लिखत में नहीं है Someone said, it isn't written तो लिखत में नहीं आई ना नहीं So, it isn't available in writing, is it? No वो भूल जाते हैं इस समय में Now, they forget it क्यों भूल जाते हैं? Why do they forget it? कहेंगे ड्रामा की बाभी It will be said, it is pre-ordained in the drama अभी देरी है इसलिए जो मुख्य मुख्य बातों में सम्झाना होता है वो भूल जाते हैं There is time left now This is why they forget explaining the main points अभ भूल जाते हैं तो उनकी बुद्धी में कुछ बैठता ही नहीं Now, when they forget it, nothing sits in their intellect at all बिल्कुल ही नहीं बैठता है, जराब ही नहीं It doesn't sit in their intellect at all Not even a little एक रिंचक मात्र भी नहीं It doesn't sit in their intellect even to the slightest extent The introduction of the father जो बाबा कहते रहते हैं ऐसे ऐसे जो भी आवे उनको पहले ये कहू कि बाबा कहते हैं भगवान कहते हैं शिव बाबा कहते हैं कि दे के सभी धर्म छोड़ दो बाबा कीप सेंग First of all, say this to all such ones who come बाबा, God, Shiv बाबा सेंग Renounce all the religions of the body कि मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, सिक्क हूँ, ईसाई हूँ I am a Hindu, I am a Muslim, I am a Sikh, I am a Christian All these are the religions of the body, aren't they? The individual features of the people of all the religions are different There are features of the body, aren't they? तो अपन को आतम सम्झो So, consider yourself as a soul दे नहीं सम्झो और मा में कम याद करो Don't consider yourself as a body And remember me alone तावन बन फिर इस बिनास के बाद ने दुनिया में चले जैंगे You will become pure and go to the new world after the destruction अभी ये अक्षर तो सब को कहना चाहिए Now, you should say this to everyone सब को सम्झाना चाहिए You should explain it to everyone के बापका परिचे इसको कहा जाते This is called the introduction of the father अभी ये नास्तिक होते है नेती नेती कहते रहते Now, those who are atheists keep saying नेती नेती, we don't know this तो बहुँ भी ये कहते है They also say the same के हम बापको नहीं जानते We don't know the father अभा नहीं जानते तो नास्तिक ठहरे ना Now, when they don't know him They are atheists, aren't they? नास्तिक भी उनको कहा जाता है जो बाप को नहीं जानते Those who don't know the father are called atheists नास्तिक उनको नहीं कहा जाता है जो बाप को नहीं जानते Those who don't know the beginning, the middle and the end of the history and geography of the world aren't called atheists उनको कोई नास्तिक नहीं कहा जाता है They aren't called atheists नास्तिक कहा ही जाता है जो बाप को नहीं जानते Those who don't know the father themselves are called atheists आस्तिक नहीं को कहा जाता है जो बाप को जानते हैं Those who know the father are called atheists बेर बाप को जानने की बात है It is about recognizing the unlimited father तो बो समझते हैं के हमको एक तो पदे मिला हुआ है, deputy minister है They think, I have received the position of a deputy minister अच्छा, दूसरा ये ये पड़े हुए है कुछे नो कुछे कोई कोई थोड़ा अच्छा, the other one has studied this and this something Some have studied a little सब नहीं पड़े हुए होते है थोड़े थोड़े Not everyone has studied it There are very few of them who have studied it ते से वो है न, गुल्जारी लालनन्दा For example, there is गुल्जारी लालनन्दा वो भी जानते हैं शास्त्रों को He too knows the scriptures तभी ती ये सभी जो सन्यासी लोग हैं वो सारे सन्यासी धेर के धेर उनको गुरू बना के बैठा Only then, all the sanyasis, the numerous sanyasis have made him their guru तो उनको गुरू बनाया ना They have made him their guru, haven't they? अच्छा, गुरू न सम्झो, तो लीडर सम्झो अच्छा, if you don't consider him a guru, consider him as their leader लीडर भी एक गुरू बन जाते हैं ना A leader also becomes a guru, doesn't he? और यहां तो बच्छों को पहला सबक यही पढ़ाया जाता है कि मीटी मीटी बच्छो, अपन को आतमा सम्झो The very first lesson taught to the children here is Very sweet children, consider yourself as a soul न मिनिस्टर सम्झो, न गुरू सम्झो You should neither consider yourself as a minister, nor a guru और यह जो भी दे है और इनके जो भी नाम हैं, लकब हैं, संबन्द हैं सब को भूल भूल करके यही ख्याल करो कि हम जाते हैं, शरीर को छोड करके घर जाते हैं You should forget the body, its name, titles, relationships and everything And just remember this, we leave our body and go home We came naked from home, and we will go back naked there We certainly won't go there carrying this body आत्मा के घर को सब धर्म वाले मानते तु हैं, ना The people of all the religions do believe in the home of the souls, don't they? अगरे जोग कहते हैं, supreme about, soul world English people call it the supreme about, the soul world The Muslims call it अर्ष They say, God lives in अर्ष यहां तो देखो, नंगा हो करके शरीर दावन करते हो बाद में Look here, you become naked and take on a body later on You came naked and then took on a body here, didn't you? अब यह तो पहले पहले जब वहां गंगा से नहाया है First of all, when he came after bathing in the Ganges अब पहले तो नंगे ही आये थे न You certainly came naked in the beginning, didn't you? तो हमको अभी जाना है So, we have to go back now फिर उसी लोको में जाना है जहाँ देर उपी बस्त रहोता ही नहीं We have to go to that period again where the clothes like body don't exist at all तो फिर समझना चाहिए कि हमें नंग आई जाना है So, you should understand We have to go back just naked आये थे, सतो प्रधान थे When we came, we were सतो प्रधान अब रभ जाना है तो भी फिर सतो प्रधान हो करके जाना है And when we have to go back we certainly have to go becoming सतो प्रधान ये सजाएं बजाएं खा करके फिर भी तो जाना ही तो है ना बच्चे You certainly have to go back after suffering punishments, etc. डोंट ये चिल्रन तो उनको ये समझाना पड़ता है ना बच्चे So, you have to explain it to them, don't you children? कि सतो प्रधान बनने से ही फिर अभी जो हम तमो प्रधान बने हैं Only after becoming सतो प्रधान We have become तमो प्रधान नाओ सतो से सतो सामन ने रजो और फिर तमो अभी कल युग में बने हैं We have become सतो सामन ने, रजो और तमो फ्रों सतो नाओ in the आयन एज प्रधान तो अभी तो बाप को याद कर नहीं पड़ता है ना तमो से सतो बनने के लिए But now, we definitely have to remember the father in order to become सतो फ्रों तमो, don't we? तो को बाप तो सदा सत्त है It is because the father is true forever तो जैसे उको याद करेंगे, हम भी बैसे ही बनेंगे So, we will also become like the one who we remember ये जो मूल बात है, मूल मंत्र ये मूल मंत्र है, मनमनाभव तो कोई भी नहीं रेते हैं कि मुझे याद करू No one gives this main mantra of मनमनाभव, remember me बूल करके पीशे बूलता है ये तो बूल गए He forgets it and then says, I forgot it अभी बाबा रवानी चला रहे है, ना Now, बाबा इस नरेटिंग दवानी, इसंट ही अभी ये सुनेंगे वहाँ Now, he will listen to it there लिखत में भी है It is also present in writing तो बाबा ने ये पॉइंट लिखी है So, बाबा इस रिटन दिस पॉइंट कि बाबा का परिचे कोई भी ने, कोई ने भी फर्च से नहीं दिया No one gave the introduction of बाबा इमेडिएटली और बाबा से बला पहले पहले ही देखो ये बैज पड़ा हुआ है बच्चों को सम्झाने के लिए कि ये बाबा है, ये दादा है And to the father Look, children already have the badge in their intellect in order to explain This one is बाबा and this one is दादा पहले ये नहीं बताएंगे कि ये दादा है और ये है बाबा, नहीं Earlier, you didn't use to say that this one is दादा and this one is बाबा ये है बाबा और ये है दादा This one is बाबा and this one is दादा और ये दादा है वो तो बड़ा भाई हुआ ना तो उनका बच्चा हुआ दादा is the elder brother, isn't he? He is his child तो जिनका बच्चा है वो पहले बाप, फिर बच्चा और बच्चे तो हम सभी नंबरवार हैं और बच्चे तो हम सभी नंबरवार हैं And all of us children are certainly number wise तो बच्चे ओं का दादा भी तो है ना बड़ा भाई So, the elder brother, दादा of the children is also present, isn't he? तो तुम बच्चे देखो आपस में साभ एक दूसरे के दादा हो ना And look, all of your children are दादा, brothers for each other, aren't you? बड़ा भाई, छोटे भाईयों पी लिए दादा हुआ ना The elder brother is दादा for younger brothers, isn't he? तो भाई भाई ही हो ना आपस में So, you are certainly brothers for each other, aren't you? बेहन हो तब जबकि प्रजापिता ब्रह्मा के अडाप्ते चिल्डन हो You are sisters, only when you become adopted children of प्रजापिता ब्रह्मा तब ही कहेंगे Only then you will be called dad तो बस So, that's it यहां तुमारा संग है यहां तुमारा है यहां तुमारा है भाई भाई और प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे Your very company and connection is with brothers and the children of प्रजापिता ब्रह्मा और प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे होने के कारना आपस में भाई बेहन भी हो You are also brothers and sisters for each other because of being the children of प्रजापिता ब्रह्मा Samjhe na फिर भाई बेहन के बाद फिर तुम बनेंगे मात पिता You have understood, haven't you? Then you will become parents after becoming brothers and sisters Samjhe na You did understand, didn't you? Then relationships There are relationships in the golden age, aren't there? There are very few relationships in the golden age And look, there are so many, numerous relationships in the iron age And there are various kinds of relationships Om Shanti Om Shanti And in the golden age, क्नुड़ा न स्पिक टूचिक तूए लाई भाई बेहने वाई राद नहला प्दोवे लाई नहला आझ झाए पार एंपाको अदूबावपक्सि वाई पदूशी प्वाई झाए भाई एंवाद रादा आपको आपको पादा झा दनुआ कें आपको ओादा उई प